Hello everyone, this is jaikol here once again. आज हम लोग बात करने वाले हैं यूज़र इंटरफेस में मैप वाले हिस्से में जितने भी ऑब्जेक्ट्स दिख रहा है आपको, ये सभी ऑब्जेक्ट्स को कैसे delete करते हैं। हम लोग सामान्यतः क्या होता है कि ऑपरेशन में जाने के बाद उस हिस्से का track तो रिकॉर्ड हो जाता है, पर उसको हम लोग delete नहीं कर पाते। तो delete करने का क्या तरीका है, आज हम लोग सभी कंपोनेंट्स को एक एक कर देखेंगे कि किस प्रकार से किसी खास चीज़ को, यानी कि waypoint हो, चाहे वो फोटो waypoint हो, चाहे वो track हो, या किसी overlay को हम लोग किस प्रकार से delete करते हैं। तो इस पॉइंट पर आज का ये हमारा वीडियो आप सबके लिए समर्पित है। चलिए देखते हैं हम लोग इसको समझने के लिए, आइए हम लोग आज इसके कंपोनेंट्स को देख लें। तो किसी मैप वाले हिस्से में जो हमारा यूज़र इंटरफेस है उसमें क्या-क्या हो सकता है। पहला तो waypoint होगा, दूसरा फ़ोटो waypoint भी हो सकता है, परंतु यह waypoint से भिन्न है क्योंकि इसे एक track के रूप में समझा जाता है। यह जो सॉफ्टवेयर है इसको as a part of track समझता है, track जो कि हम लोग जनरली track रिकॉर्ड करते हैं। चौथा है route. route और track लगभग दोनों आपस में सेम ही है, परंतु थोड़ा अंतर है। route जनरली हम लोग प्लान के रूप में बनाते हैं और track जो है एक्चुअल ग्राउंड पे जब हम चलते हैं तब बनता है। तो ऐसी स्थिति में route और track टेक्निकली थोड़ा अलग है, लेकिन दोनों लगभग बराबर है। यहाँ दो चीज़ें हैं, प्राइमरी और सेकेंडरी रूट्स। route पहला जो प्राइमरी है, यानी कि जिसको हम लोग प्लान तैयार करते हैं, और सेकेंडरी वह है जिस route को हम लोग यूज़ करते हैं एज ए रेफरेंस। जब पहला कोई route हम लोग इंपोर्ट करते हैं तब वह मैप में सही दिखता है, जैसे यहाँ पर आपको दिख रहा है। मैंने यहाँ पर एक track को इंपोर्ट किया, इसके इंपोर्ट करते ही हमारा पहले से बना हुआ जो प्लान है, जो, जो route हमने तैयार किया था, ये येलो डैश के रूप में यहाँ अपीयर होता है। तो प्राइमरी और सेकेंडरी route में हम लोग यही अंतर देख पाते हैं कि जो प्राइमरी route है ये इस प्रकार से कलरफुल दिखेगा और दूसरा जो सेकेंडरी होगा वो इस प्रकार से डैश के रूप में दिखता है। पांचवा जो ऑब्जेक्ट है वो है overlay. Overlay generally waypoint को हम लोग overlay के रूप में मैप में ला सकते हैं। किसी शेप, स्पेशल टाइप का शेप जैसे कि हम लोग overlay बनाते हैं, ड्राइंग, जितने भी ड्राइंग्स हम लोग का बनता है वो भी overlay के रूप में रहता है। इसके अलावा किसी track को हम लोग overlay के रूप में इंपोर्ट कर सकते हैं, साथ ही साथ route को भी इंपोर्ट कर सकते हैं। तो overlay जनरली बहुत वाइड स्पैन है इसका। हम लोग Overlays के रूप में इन सभी चीज़ों को जो अब तक देख चुके हैं, इन सभी चीज़ों को हम लोग overlay के रूप में रख सकते हैं। अभी प्रश्न यह है कि delete किसे करना है। इन सब की प्रकृति अलग होने के कारण delete करने का फंक्शन अलग है। चलिए मैं आपको दिखाता हूँ।
यहाँ पर अलग अलग प्रकार के कंपोनेंट्स आपके स्क्रीन में दिख रहा होगा। तो जनरली वे पॉइंट को हम लोग route के अंतर्गत क्लीन रूट्स और Waypoints यहाँ पर दिख रहा है। तो आपको जनरली कोई भी वे पॉइंट को मिटाना हो तो यहाँ से आप क्लिक कीजिए, ये मिट जाएंगे। यहाँ ध्यान देने वाली बात है कि इसके साथ साथ रूट्स भी मिट जाएंगे। तो चलिए इसको हम लोग एक्शन को फॉलो करते हैं। देखिए, जितने भी route से संबंधित और जितने वे पॉइंट से संबंधित चीज़ें थी वो गायब हो गया। इसके अलावे यहाँ जो बच गया ये है वे पॉइंट एज overlay. तो overlay वाले चीज़ों को हम लोग कहाँ से मिटाते हैं, वो हम लोग जनरली overlay सेक्शन में है, यहाँ पर रिमूव overlay इसको मिटाते हैं। इसके अलावे कई बार क्या होता है कि आप यहाँ पर track रिकॉर्डिंग प्रारंभ कर देते हैं और वहाँ पर track आपका बनना स्टार्ट हो जाता है और पूर्व से भी कई track यहाँ पर मौजूद हैं। आप इसको चाहेंगे कि मैं इसे मिटाना चाहूँ तो यह track सेक्शन में यह स्टॉप रिकॉर्डिंग करना पड़ेगा। इसके बाद आपको track delete करने का ऑप्शन आता है। तो track को सबसे पहले स्टॉप करेंगे। स्टॉप करने के बाद आप ओके दबाइए और इस प्रकार से ओके दबाने के बाद यहाँ पर आपका track रिकॉर्ड हो जाता है। देन आपको क्लीन track फ्रॉम मैप का ऑप्शन दिखाई देगा। तो ये ध्यान रहेगा कि आप सबसे पहले अपने रिकॉर्डिंग बटन को आप ऑफ करेंगे, इसके बाद आप इसे clean track from the map ये करना है। बहुत बार क्या होता है कि हम लोग किसी वे पॉइंट को रेफरेंस मान करके हम उसको गो टू करते हैं। यहाँ से इस प्रकार से हम लोग देख सकते हैं यहाँ पर नेविगेट टू किया हुआ है। तो इस प्रकार से नेविगेट टू करने के बाद क्या है, आपका GPS से इस वे पॉइंट तक एक प्रकार का थ्रेड स्टार्ट हो जाता है और वह आपको डायरेक्शन देता रहता है। तो इसको delete करने के लिए आपको सबसे पहले नेविगेशन ऑप्शन में जा कर के आपको स्टॉप वे पॉइंट नेविगेशन करना पड़ेगा, इसको बंद करना पड़ेगा, तभी आप इसे मिटा सकते हैं, अन्यथा यह नहीं मिटेगा। तो ये चीज़ ध्यान में रखना होगा कि आपको जिस चीज़ को मिटाना है उसको किस तरह से हम लोग ढूंढेंगे। तो यहाँ चार ऑप्शंस दिए गए हैं। चार ऑप्शंस में पहला track ऑप्शन में आपको यहाँ मिल जाएगा delete का कोई ऑप्शन, फिर यह यदि नहीं तो यह वे पॉइंट वाले सेक्शन में आप देख लीजिए, या नहीं तो आपको route वाले सेक्शन में देख लीजिए। और इन तीनों के बाद यदि नहीं मिटता है तो निश्चित रूप से यह एक overlay होगा और रिमूव overlay के रूप में आप इसको मिटा सकते हैं। कोई भी इस प्रकार से स्ट्रक्चर आपके स्क्रीन में दिखता है तो इन चारों को चेक कीजिए, कहीं ना कहीं आपको delete का ऑप्शन मिलता है। चौथा जो ऑप्शन है वो रिमूव overlay है। यह ज़्यादातर लोगों को पता नहीं रहता है और इसके चलते काफ़ी परेशान हो जाते हैं। तो अब आपको अब तक पता चल गया होगा किस प्रकार से किसी track या किसी ऑब्जेक्ट को मिटाते हैं। आपको यह वीडियो कैसा लगा, यदि पसंद आता है तो हिट कीजिए लाइक बटन पर और कुछ ना कुछ ज़रूर कमेंट कीजिए, हमें उत्साहवर्धन कीजिए। आप लोगों का कमेंट हमें प्रेरित करते हैं नए वीडियोस बनाने के लिए। पूरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।